जय हिंद बच्चों, कैसे हैं आप लोग? बच्चों आज हम लोग डिस्कस करने वाले हैं ring synthesis in organic chemistry. Organic chemistry के अंदर जो आपको ऑर्गेनिक कंपाउंड दिए जाते हैं, सबस्ट्रेट दिए जाते हैं, उनमें रिंग कैसे बनती है। तो चलिए फिर शुरू करते हैं और जानते हैं ring synthesis के बारे में। The substrate having two reactive sites, that is nucleophilic and electrophilic, usually undergo ring synthesis. बच्चों ध्यान रखिएगा, जो भी आपको स्टार्टिंग मटेरियल मिला है, जो भी सबस्ट्रेट मिला है, उसके अंदर दो ऐसे फंक्शनल ग्रुप लगे होने चाहिए जिनकी नेचर इलेक्ट्रोफिलिक और न्यूक्लियोफिलिक हो। क्लियर है? अगर आपके कंपाउंड के अंदर दो ऐसे ग्रुप लगे हैं जिनकी जो नेचर है, जिनकी जो टेंडेंसी है वो न्यूक्लियोफाइल और इलेक्ट्रोफाइल की तरह बिहेव करने की है, तो ऐसे सबस्ट्रेट में, ऐसे कंपाउंड के अंदर रिंग जरूर बनेगी। तो intramolecular reactions lead into cyclization to give 3, 4, 5, 6, 7 membered cyclic compounds. बच्चों जो भी आपका स्टार्टिंग मटेरियल जिसके अंदर न्यूक्लियोफाइल और इलेक्ट्रोफाइल लगे हैं वो आपस में रिएक्ट करते हैं और ये रिएक्शन कहलाती है इंट्रामोलिकुलर रिएक्शंस। और आपको पता होगा, जिनको नहीं पता है कि इंट्रामोलिकुलर रिएक्शंस क्या होती हैं, तो बच्चों इंट्रामोलिकुलर रिएक्शंस जो होती हैं वो एक ही कंपाउंड के अंदर होती है। सिंपल लैंग्वेज यूज कर रहा हूं, एक ही सबस्ट्रेट के अंदर, एक ही कंपाउंड के अंदर रिएक्ट होगी, रिएक्शन होगी, तब जाके आपको 3, 4, 5, 6, 7 एटम वाली रिंग मिलेगी। क्लियर हुआ? और ये कैसे होगा? ये तभी होगा जब उस आपके स्टार्टिंग मटेरियल में न्यूक्लियोफाइल और इलेक्ट्रोफाइल नेचर वाले फंक्शनल ग्रुप लगे हों। आइए एग्जाम्पल से क्लियर करते हैं हम। आप देख सकते हैं आपके सामने यहाँ पे फर्स्ट, सेकंड, थर्ड तीन एग्जाम्पल दिए हैं। तो आप यहाँ पे देखिए, जो पहला आपका है उसके अंदर यहाँ पर इस कंपाउंड के अंदर दो एंड है आपको दिखाई दे रहे होंगे। एक तरफ जो फंक्शनल ग्रुप लगा है वो न्यूक्लियोफिलिक नेचर वाला है, एक तरफ आपका इलेक्ट्रोफिलिक नेचर वाला है। आप जानते हैं कि जो आपका न्यूक्लियोफिलिक नेचर वाला फंक्शनल ग्रुप होगा वो इलेक्ट्रॉन रिच होगा, इसलिए यहाँ पे हमने इलेक्ट्रॉन भी दिखाए हुए हैं। और आप जानते हैं इलेक्ट्रोफिलिक नेचर वाला जो फंक्शनल ग्रुप होगा उसमें इलेक्ट्रॉन की कमी होगी। लेकिन इस वाले सबस्ट्रेट के अंदर, इस वाले स्टार्टिंग मटेरियल में केवल एक ही फंक्शनल ग्रुप लगा हुआ है जिसकी नेचर न्यूक्लियोफिलिक है। यहाँ पे इसमें, इस कंपाउंड के अंदर कोई दूसरा फंक्शनल ग्रुप नहीं लगा है जिसकी नेचर कैसी हो, इलेक्ट्रोफिलिक। तो इसके अंदर रिएक्शन नहीं होगी, सेकंड सबस्ट्रेट सेकंड एग्जांपल में रिएक्शन नहीं होगी, इसीलिए यहाँ पे क्रॉस लगाया हुआ है जी। क्रॉस समझ में आया कि ये रिएक्ट नहीं करेगा। भाई क्यों नहीं करेगा? क्योंकि आपके स्टार्टिंग मटेरियल में दो फंक्शनल ग्रुप का होना जरूरी है जिसकी नेचर न्यूक्लियोफिलिक और इलेक्ट्रोफिलिक हो, तभी जाके रिएक्ट करेगा। तो क्या थर्ड में रिएक्शन होगी? हाँ सर, थर्ड में रिएक्शन पॉसिबल है क्योंकि इसके अंदर दो अपोजिट फंक्शनल ग्रुप लगे हैं जिनकी नेचर न्यूक्लियोफिलिक और इलेक्ट्रोफिलिक है। तो यहाँ पे फर्स्ट और थर्ड में रिएक्शन होगी, इंट्रामोलिकुलर रिएक्शन होगी, जिससे आपका रिंग बनेगा। क्या ये आपको क्लियर है? जो हमने ऊपर डिस्कस किया वो इन तीन एग्जाम्पल से क्लियर हो जाता है। Kinetic and thermodynamic factors play pivotal role in the ring synthesis. बच्चों ये तो आप जानते ही हैं, ध्यान रखिएगा किसी भी रिएक्शन के अंदर ऑर्गेनिक Chemistry की बात कर रहे हैं तो organic Synthesis है ये हमारा। तो organic Synthesis में ऑर्गेनिक Chemistry के अंदर दो ऐसे फैक्टर हैं जो किसी भी रिएक्शन को प्रोसीड कराते हैं। आपने देखा, मैं सिर्फ दो एग्जांपल लूंगा। एक रिएक्शन है जिसके अंदर आपने ए और बी मिलाया और आपका प्रोडक्ट मिल गया। एक दूसरी रिएक्शन है जिसके अंदर आप ए और बी मिलाते हैं, रिएक्शन को होने में छह घंटे लगते हैं। क्लियर है आपको? और एक तीसरी रिएक्शन, तीसरा एग्जाम्पल लेते हैं जिसमें आप ए और बी मिलाते हैं लेकिन प्रोडक्ट नहीं बनता। तो बताइए क्या कहेंगे आप? तो हम सर सिंपली ये कह सकते हैं कि जहां पे रिएक्शन नहीं हो रही है, अब सुनिए क्या बोलता हूं, जहां पे रिएक्शन नहीं हो रही है थर्ड एग्जाम्पल में, उसका मतलब है कि वहां पे काइनेटिक और थर्मोडायनेमिक दोनों फैक्टर में से कोई भी सपोर्ट नहीं कर रहा है, इसलिए रिएक्शन नहीं जा रहा है। अब बात करते हैं कि जो रिएक्शन बी वाली दूसरे एग्जाम्पल में बताया कि जिसमें टाइम ज्यादा लग रहा है, तो भाई उसमें टाइम इसलिए ज्यादा लग रहा है क्योंकि उसमें केवल एक फैक्टर सपोर्ट कर रहा है, दूसरा फैक्टर सपोर्ट नहीं कर रहा है। क्लियर है? अब बात करते हैं पहले एग्जाम्पल की, जो बहुत जल्दी रिएक्शन हो जाती है, इजीली हो जाती है। तो सर उस रिएक्शन के अंदर पहले एग्जाम्पल में जहां पे रिएक्शन इजीली हो रही है, इसका मतलब है कि वहां पे दोनों फैक्टर सपोर्ट कर रहे हैं। अब यहाँ पे एक सवाल आ सकता है आपके दिमाग में कि सर पहले आपने काइनेटिक और थर्मोडायनेमिक फैक्टर तो बताओ कि क्या होते हैं, कैसे ये ring synthesis में कैसे किसी रिएक्शन को ये गवर्न करते हैं, कंट्रोल करते हैं। तो बच्चों शुरू करते हैं आप। देखिए आपको पता है कि किसी भी रिएक्शन के अंदर दो काम होते हैं, पहले बॉन्ड टूटते हैं और फिर बॉन्ड बनते हैं। क्या ये क्लियर है आपको? देखिए सिंपल सी बात बता रहा हूं मैं आपको, है ना, ये आपको आनी चाहिए, पता भी होगा, मैं ये नहीं कहता। तो हम लोग बात करते हैं किसी भी रिएक्शन के अंदर पुराने बॉन्ड टूटते हैं और नए बॉन्ड बनते हैं। पहले बॉन्ड ब्रेकिंग होगा, फिर बॉन्ड फॉर्मिंग होगा, क्लियर है, और आपका बन जाएगा प्रोडक्ट। सिंपल सा एग्जाम्पल है, ठीक है। अब यहाँ पे बॉन्ड को तोड़ने के लिए आपको एनर्जी देनी पड़ती है, कंडीशन लगानी पड़ती है। तो बॉन्ड तोड़ने के लिए जो एनर्जी आप देंगे वो कहलाती है एक्टिवेशन एनर्जी, जिसको ई ए से दिखाते हैं। क्या ये आपको क्लियर है? तो यहां पे आपको समझने वाली बात यह है कि किसी रिएक्शन के अंदर एक्टिवेशन एनर्जी जितनी कम होगी, हाँ हाँ सही देख रहे हैं आप, यहाँ पे किसी भी रिएक्शन के अंदर एक्टिवेशन एनर्जी जितनी कम होगी वो रिएक्शन उतना ही इजीली होगा। क्लियर है आपको? Got the, you are getting the point, got the point. अब आते हैं थर्मोडायनेमिक फैक्टर पे।
अब इसको ऐसे समझिए कि आप, अ, रिएक्शन के अंदर आपका स्टार्टिंग मटेरियल और प्रोडक्ट को देखिए, है ना जी। तो स्टार्टिंग मटेरियल और प्रोडक्ट की अगर बात करें तो यहाँ पे जो चीज होती है ना जी, वो होती है एनर्जी। आपको ये देखना है, ये समझने के लिए कि जिस रिएक्शन के अंदर प्रोडक्ट की एनर्जी स्टार्टिंग मटेरियल से कम होती है, देखिए फिर से बोलता हूं, वो रिएक्शन जिसके अंदर प्रोडक्ट की एनर्जी स्टार्टिंग मटेरियल से कम होती है वो रिएक्शन थर्मोडायनेमिकली फेवर्ड कहलाती है। क्लियर है आपको? तो चलिए फिर शुरू करते हैं ring synthesis में इन चीजों को लगाते हैं और जानते हैं कहां पे फेवर करेगा और कहां पे नहीं करेगा। क्लियर हुआ? Kinetic factor favours those reactions और cyclization in which less activation energy E A needed while thermodynamic factor depends upon the energy of the product as it should be lower. भाई यही तो अभी डिस्कस किया था, है ना जी। क्लियर हुआ आपको? तो किसी भी रिएक्शन के अंदर चाहे वो साइक्लाइजेशन हो, कोई भी रिएक्शन है जी, इना मीना ढीका, बस आपको ध्यान रखना है कि वहां पे बॉन्ड तोड़ने के लिए, सबस्ट्रेट के स्टार्टिंग मटेरियल के बॉन्ड तोड़ने के लिए अगर एनर्जी कम लग रही है, कम जरूरत पड़ रही है, तो एक्टिवेशन एनर्जी कम होगी और रिएक्शन जल्दी होगी। क्लियर है? और वो कहलाएगा काइनेटिकली फेवर्ड रिएक्शन। लेकिन अगर रिएक्शन के अंदर बनने वाले प्रोडक्ट की एनर्जी कम है तो रिएक्शन कहलाएगी थर्मोडायनेमिकली फेवर्ड। क्लियर हुआ? Three member ring synthesis is more favoured by kinetic factor as it needs very lesser activation energy. Three member ring synthesis is more favoured by kinetic factor as it needs very lesser activation energy but not favoured by thermodynamic factor. अब सर समझिए इस लाइन को, हमने बताया कि जो रिंग होती है, सबसे छोटी रिंग जो होगी वो तीन कार्बन की होती है, तीन एटम की होती है ना जी, तीन एटम की। तो शुरुआत वहीं से कर रहे हैं हम लोग, पहले ring synthesis डिस्कस कर रहे हैं इन 3 membered ring. तो ध्यान रखिएगा, 3 membered ring अगर आप बना रहे हैं, तीन एटम की रिंग बना रहे हैं, तो वो रिएक्शन जो होती है काइनेटिकली फेवर्ड होती है। काइनेटिक फैक्टर उस रिएक्शन को सपोर्ट करता है, उस रिएक्शन को प्रोसीड कराता है। क्यों कराता है भाई काइनेटिक फैक्टर? क्योंकि उस रिएक्शन के अंदर एक्टिवेशन एनर्जी की अमाउंट कम होती है, और जो जब एक्टिवेशन एनर्जी कम होगी तो रिएक्शन कहलाएगी काइनेटिकली फेवर्ड। क्लियर हुआ? तो काइनेटिक फैक्टर सपोर्ट करता है 3 membered ring को। ध्यान रखिएगा, अगर तीन एटम वाली रिंग बनानी है तो उसमें केवल एक ही फैक्टर सपोर्ट करता है काइनेटिक, लेकिन थर्मोडायनेमिक फैक्टर सपोर्ट नहीं करता है। अब यहाँ पे फिर से वही झिंगलाला हो रहा होगा दिमाग में, सर क्यों नहीं करता है? तो आपको बताया था ना जी, आइए उसको ढूंढते हैं, उस चीज को जो हमने डिस्कस ऊपर की है। As per Baeyer's strain theory, in three-membered ring, small bond angle causes strain that results in increase in potential energy. Sir Baeyer strain theory ये कहती है कि जब आपकी रिंग छोटी होती है तो वहां पे जो बॉन्ड आपका बॉन्ड एंगल कम होगा, बॉन्ड एंगल कम होगा तो रिपल्सिव फोर्सेस बढ़ जाते हैं। क्लियर हुआ? और ऐसा कब होगा? जब आपकी रिंग छोटी होगी, यानी 3 membered ring. 3 membered ring के अंदर बॉन्ड जो होते हैं वो काफी पास पास होते हैं। देखिए बॉन्ड एंगल जो आपका होगा ये काफी कम होगा और ये एक दूसरे को बॉन्ड जो है, बॉन्ड इलेक्ट्रॉन जो है, ये रिपल्सन कोज करेंगे। और सर जब रिपल्सन कोज होगा तो आप बताइए बनने वाले 3 membered ring की जो एनर्जी होगी, प्रोडक्ट की एनर्जी जो होगी वो कम होगी ज्यादा होगी? सर रिंग तो बन जाएगा, लेकिन रिंग बनने के बाद में जो रिपल्सन इसके बीच में लग रहा है, एंगल कम होने की वजह से वो इस प्रोडक्ट की एनर्जी बढ़ा देगा। और जब इस प्रोडक्ट की एनर्जी बढ़ जाएगी तो ये प्रोडक्ट आपका लेस स्टेबल हो जाएगा। और लेस स्टेबल होना, प्रोडक्ट की एनर्जी का बढ़ना, it means it is not favoured by thermodynamic factor, यानी थर्मोडायनेमिकली ये रिएक्शन आगे बढ़ने में मुश्किलें आती हैं। प्रोडक्ट जो है वो अनस्टेबल होता है, लेस स्टेबल होता है, तो रिएक्शन डिफिकल्टी से जाती है, रेट कम हो जाता है, टाइम ज्यादा लगता है। क्या ये बात सिंपल सी समझ में आती है आपको? तो ध्यान रखिएगा, 3 membered ring की अगर बात कर रहे हैं तो उसमें केवल काइनेटिक फैक्टर सपोर्ट करेगा, क्योंकि एक्टिवेशन एनर्जी कम होती है, थर्मोडायनेमिक फैक्टर सपोर्ट नहीं करता है, फेवर नहीं करता है जी। क्यों नहीं करता है? क्योंकि वहां पर रिंग छोटी होने की वजह से bond angle, bond angle repulsion बनने वाले प्रोडक्ट, बनने वाले 3 membered ring की एनर्जी को हाई कर देता है, इस वजह से थर्मोडायनेमिक फैक्टर सपोर्ट नहीं करता है जी। क्लियर है जी? ये देखिए यहाँ पे हमने सबस्ट्रेट लिया हुआ है जिसके अंदर दो एक्टिव साइट हैं जी, एक न्यूक्लियोफिलिक है, एक इलेक्ट्रोफिलिक इन नेचर है। न्यूक्लियोफिलिक साइट वो होती हैं जो इलेक्ट्रॉन रिच होते हैं, इसलिए यहाँ पे दो इलेक्ट्रॉन दिखाए भी हैं, लोन पेयर दिखाया हुआ है। इलेक्ट्रोफिलिक साइट जो होगी, यानी कि वो वाला फंक्शनल ग्रुप जो इलेक्ट्रोफिलिक इन नेचर है वो इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट होगा, इलेक्ट्रॉन की कमी होगी, तो यहां से इलेक्ट्रॉन मूव करेंगे, यानी कि जो आपका ग्रुप न्यूक्लियोफिलिक होगा वो अपने इलेक्ट्रॉन देगा इस वाले ग्रुप को। और जब इलेक्ट्रॉन जाएंगे तो सर न्यूक्लियोफिलिक नेचर वाले ग्रुप में और इलेक्ट्रोफिलिक नेचर वाले ग्रुप के बीच में बॉन्डिंग हो जाएगी और ये आपका बन जाएगा 3 member ring, 1 2 3, 3 member ring synthesis. Clear हुआ आपको? ये सिंपल सा एग्जाम्पल लिया है, प्रॉपर एग्जाम्पल हम लोग आगे डिस्कस करेंगे जी। अब थोड़ा जान लेते हैं 4 membered ring के बारे में। 4 member ring synthesis is not favored kinetically because in staggered conformer it possesses least energy as nucleophile and electrophile are far distant, so it converts into another conformer by which both reacting sites bring closer to attack and it results into higher activation energy. यहाँ पे देखिए ये आपका सबस्ट्रेट है, स्टार्टिंग मटेरियल है, तो यहाँ पे आप पाएंगे कि न्यूक्लियोफाइल जो है, ये देखिए यहाँ पे इन दोनों के बीच में रिएक्शन जो होता है वो थोड़ा आसान नहीं होता है काइनेटिकली। सर क्या कहना चाह रहे हैं, ये जो आप कन्फर्मर देख रहे हैं, जो आप ये कॉन्फ़िगरेशन देख रहे हैं, फॉर्म देख रहे हैं आप, इस फॉर्म के अंदर क्या होता है जी, न्यूक्लियोफाइल और इलेक्ट्रोफाइल के बीच में डिस्टेंस बहुत ज्यादा होती है। डिस्टेंस ज्यादा होने की वजह से इस स्टैगर्ड फॉर्म में जो है रिपल्सिव फोर्स तो कम होगा, लेकिन इलेक्ट्रोफाइल और न्यूक्लियोफाइल जो आपकी एक्टिव साइट है जहां पे रिएक्शन होना है जी, उनके बीच में डिस्टेंस ज्यादा होती है। डिस्टेंस ज्यादा होने की वजह से क्या होगा जी, इसको काइनेटिकली सपोर्ट नहीं मिलेगा। क्लियर है, यानी कि आपको यहाँ पे एनर्जी देनी पड़ती है, इस कन्फर्मर को, इस फॉर्म को, इस कॉन्फ़िगरेशन को चेंज करना पड़ेगा। आप देखिए यहाँ पे ये स्टेबल है, ये मोर स्टेबल है, क्योंकि यहाँ पे एक्टिव साइट के बीच में डिस्टेंस काफी ज्यादा है। बात समझ में आती है सर? आती है। तो यहाँ पे आपने एनर्जी दी, एनर्जी किसने ली सर? सबस्ट्रेट ने ली। इसकी एनर्जी बढ़ जाएगी, एनर्जी बढ़ने से ये लेस स्टेबल फॉर्म में आ जाएगा, और लेस स्टेबल फॉर्म जो है ये वाला कन्फर्मर है, देख पा रहे हैं आप। यहां पर आप देखिए इस कन्फर्मर में, इस ओरिएंटेशन में न्यूक्लियोफाइल और इलेक्ट्रोफाइल जो पहले काफी दूर थे वो काफी पास पास आ गए हैं, और ये रिवर्सिबल होता है प्रोसेस। आप जानते हैं कि जो स्टेबल कन्फर्मर होते हैं उनकी एनर्जी कम होती है, और जो लेस स्टेबल होते हैं वो लेस स्टेबल इसीलिए होते हैं जी क्योंकि उनकी एनर्जी ज्यादा होती है, जैसे आप देख पा रहे हैं। तो हमने लेस स्टेबल में एनर्जी, मोर स्टेबल में एनर्जी दी, जिससे वो लेस स्टेबल कन्फर्मर में बदल गया। अब देखिए यहाँ पे एनर्जी देने से क्या हुआ कि न्यूक्लियोफाइल और इलेक्ट्रोफाइल के बीच की डिस्टेंस कम होगी, जिससे न्यूक्लियोफाइल अब इस इलेक्ट्रोफिलिक साइट पे इस ग्रुप के ऊपर अटैक कर सकता है और बॉन्ड बना सकता है। क्लियर हुआ? तो you need more energy in that reaction. इस रिएक्शन के अंदर आपको ज्यादा एनर्जी देनी पड़ रही है अपने स्टार्टिंग मटेरियल को एक्टिव करने के लिए, रिएक्शन को प्रोसीड कराने के लिए। और जब एक्टिवेशन एनर्जी ज्यादा देनी पड़ती है जी, तो वो रिएक्शन जो होती है वो काइनेटिकली फेवर्ड नहीं होती है। क्या ये क्लियर है आपको? बोलो भाई, क्लियर हुआ कि नहीं हुआ? चलिए, अब ये तो हुआ आपका 4 मेंबर रिंग यहाँ पे कि क्यों ये काइनेटिकली सपोर्ट नहीं होता है, क्लियर हो गया होगा। अब सर आप यहाँ पे थोड़ा और देखिए क्लोज, यहाँ पे, यहाँ पे ये दो हमने एरो दिखाए हैं, ये एरो हम यहाँ भी दिखा सकते हैं जी, ऐसे करके, है ना जी। ये देखिए, ये देखिए सर, यहाँ पे 90 का एंगल हम मान के चल रहे हैं, अबाउट 90 का, क्योंकि देखिए यहाँ पे क्लियर हो रहा है ना आपको, रिंग तो बन गई है आपकी चार एटम की, बहुत अच्छी बात है, बधाई हो। लेकिन यहाँ पे सर इसका जो बॉन्ड एंगल है वो 90 के अबाउट होता है लगभग, तो बॉन्ड एंगल कम होने की वजह से यहाँ पे बेयर स्ट्रेन थ्योरी ये कहती कि देखो भैया रिपल्सिव फोर्स भी बराबर लगेगा, वो नहीं छोड़ेगा आपको। तो रिपल्सिव फोर्स जब लगेगा तो बनने वाले 4 membered ring की, 4 एटम वाली, 4 एटम वाली रिंग की जो एनर्जी होगी, इस प्रोडक्ट की जो एनर्जी होगी वो बढ़ जाएगी। जब एनर्जी बढ़ जाएगी तो प्रोडक्ट आपका लेस स्टेबल होगा। तो प्रोडक्ट की एनर्जी क्या होनी चाहिए थी, कम। क्या करने के लिए, थर्मोडायनेमिकली सपोर्ट करने के लिए। तो थर्मोडायनेमिक फैक्टर भी इसको सपोर्ट नहीं करेगा, थर्मोडायनेमिकली रिएक्शन भी अनफेवर्ड है। क्लियर हो रहा है भाई, क्यों कर एनर्जी इसको, अ, थर्मोडायनेमिकली फेवर क्यों नहीं कर रही है सर? क्योंकि यहाँ पे प्रोडक्ट की एनर्जी ज्यादा है स्टार्टिंग मटेरियल के कंपैरिजन में। So this reaction will not be favoured by thermodynamically, not favoured by kinetically. Why? Because it needs more energy, है ना। तो जब ज्यादा एनर्जी देंगे तो एक्टिवेशन एनर्जी हाई हो जाएगी, और सर एक्टिवेशन एनर्जी हाई होगी तो ना तो इसको काइनेटिक सपोर्ट कर रहा है और ना इसको थर्मोडायनेमिक फैक्टर सपोर्ट कर रहा है। क्या ये क्लियर है आपको? तो एक बात समझ में आती है कि 3 मेंबर रिंग को सपोर्ट करता है जी आपका काइनेटिक फैक्टर, थर्मोडायनेमिक नहीं करता है। लेकिन 4 मेंबर में दोनों सपोर्ट नहीं करते हैं जी, ना आपका काइनेटिक और ना आपका थर्मोडायनेमिक फैक्टर, याद रखिएगा। लीजिए सर, बातों बातों में हम लोग आ गए 5 मेंबर रिंग की तरफ। तो आइए जानते हैं, similar to 3 member ring formation, 5 member ring formation is also favoured kinetically. On the other side less energy of the ring is also favoured thermodynamically due to least angle strain. तो सर यहाँ पे मजे की बात ये है कि जो 5 मेंबर रिंग बनती है उसको काइनेटिक फैक्टर सपोर्ट करता है। सर काइनेटिक फैक्टर तो आपका 3 मेंबर को भी सपोर्ट किया था, हाँ वही तो बता रहे हैं कि भैया 5 मेंबर्ड 5 एटम वाली रिंग को 3 एटम वाली रिंग की तरह ही काइनेटिक फैक्टर सपोर्ट करता है। क्यों? क्योंकि यहाँ पे लेस एक्टिवेशन एनर्जी की जरूरत पड़ती है और यहाँ पे थर्मोडायनेमिक फैक्टर भी सपोर्ट करता है। तो देखिए 3 मेंबर की बात करी, 4 की करी और 5 में आ गए हम लोग। तो 5 मेंबर रिंग जो होगी, 5 एटम वाली रिंग जब भी बनेगी किसी भी इंट्रामोलिकुलर रिएक्शन के अंदर, ध्यान रखिएगा प्रभु कि वहां पे दोनों फैक्टर सपोर्ट करते हैं, हाथों हाथ रिएक्शन होती है जी। 5 एटम वाली रिंग जहां बनती है उस रिएक्शन का रेट, उस रिएक्शन की जो स्मूथनेस होती है, यील्ड होती है, वो काफी बढ़ जाती है, प्रोडक्टिव रिएक्शन होती है, क्योंकि वहां पे दोनों फैक्टर सपोर्ट कर रहे हैं। क्यों सपोर्ट कर रहे हैं थोड़ा जान लेते हैं आगे एग्जाम्पल के साथ। सर थोड़ा देखिएगा यहाँ पे ये आपका सबस्ट्रेट है, स्टार्टिंग मटेरियल है, यहाँ पे ये स्टैगर्ड फॉर्म है क्योंकि इसकी एनर्जी कम है, एनर्जी कम इसलिए क्योंकि इसमें न्यूक्लियोफाइल और इलेक्ट्रोफाइल काफी दूर दूर होते हैं।
आपको एनर्जी देते ही ये कन्वर्ट हो जाता है, क्लियर है आपको। और यहाँ पे न्यूक्लियोफाइल अटैक कर देते हैं और ये 5 मेंबर रिंग बन जाती है। तो यहाँ पे एक तो कम एनर्जी देने से ही ये आपके एक्टिवेशन एनर्जी कम देनी पड़ती है 4 मेंबर्ड की कंपेयर में, तुलना में। लेकिन यहाँ पे जो बनने वाला प्रोडक्ट है उसके बीच में जो बॉन्ड एंगल होता है, यहाँ पे बॉन्ड एंगल 5 एटम रिंग है तो it will be more than 90, 90 से ज्यादा होता है, क्लियर है। तो यहाँ पे जो रिपल्सिव फोर्स लगने वाला था बॉन्ड एंगल बॉन्ड एंगल के बीच बेयर स्ट्रेन थ्योरी की वजह से वो काफी कम होता है, यानी प्रोडक्ट की जो पोटेंशियल एनर्जी होगी इस रिंग की, प्रोडक्ट की यानी बोले तो रिंग 5 एटम वाले रिंग की जो पोटेंशियल एनर्जी है वो स्टार्टिंग मटेरियल से कम होती है। So it will be support by thermodynamically. तो ये थर्मोडायनेमिक फैक्टर भी इसको सपोर्ट करेगा और काइनेटिक फैक्टर भी सपोर्ट करेगा। तो ये रिएक्शन इसलिए दोनों फैक्टर इसको सपोर्ट करते हैं। क्या ये क्लियर है आपको? ध्यान रखिएगा इस चीज को। In case of 6-member ring synthesis, it is more favored by both thermodynamic and kinetic factor. Sir एक छोटी सी चीज बता रहा हूं मैं आपको, आप तो जीनियस हैं पर थोड़ा सा ध्यान रखिएगा कि जितनी भी इंट्रामोलिकुलर रिएक्शंस होंगी एक ही मॉलिक्यूल के अंदर जहां पर रिंग बनता है वहां पे 5 और 6 मेंबर्ड, आप 8 एटम वाले रिंग तक जाइए, 3 बनाइए, 4 वाली बनाइए, 5 वाली बनाइए, 6 वाली बनाइए, 7 वाली बनाइए, 8 वाली बनाइए। सर कोई भी रिंग बने जनरली आमतौर पे ऐसा पाया गया है, आप करेंगे तो आप भी पाएंगे लैब के अंदर कि जो 5 मेंबर्ड और 6 मेंबर्ड रिंग होती है, देखिए दो चीजें बोल रहा हूं, एक 5 एटम वाली रिंग और एक 6 एटम वाली रिंग, इन दोनों रिंग को दोनों फैक्टर सपोर्ट करते हैं, थर्मोडायनेमिक भी और काइनेटिक भी। क्लियर है जी आपको। बाकी जितनी भी रिंग होती है उनमें ये फैक्टर हो सकता है कि एक करे थर्मोडायनेमिक, अगली में काइनेटिक करे, लेकिन दोनों फैक्टर जो फेवर करते हैं वो 5 और 6 में ही करते हैं, इनका रेट हायर होता है, इनकी एफिशिएंसी ज़्यादा होती है, ये आपको ध्यान रखना है जी। But 6-membered ring is highly favored by thermodynamic factor because of the lower energy of the chair conformation of the ring with all staggered groups. देखिए सर ये तो हम जान चुके हैं कि 5 और 6 मेंबर को दोनों फैक्टर सपोर्ट करते हैं, लेकिन अगर कंपेयर किया जाए तो 6 मेंबर रिंग के अंदर थर्मोडायनेमिक फैक्टर थोड़ी ज़्यादा सपोर्ट करता है काइनेटिक फैक्टर के कंपेयर में। ठीक है जी, कंपेयर अगर आप करते हैं, कंपेरेटिव स्टडी कर रहे हैं, तुलनात्मक अध्ययन कर रहे हैं, तो आप पाएंगे कि यहाँ पर आपका जो थर्मोडायनेमिक फैक्टर है वो ज़्यादा इफेक्टिव होता है, मोर डोमिनेंट होता है देन that of kinetic, लेकिन काइनेटिक भी भरपूर सपोर्ट करता है। आइए जानते हैं कैसे। देखिए ये आपका सब यहाँ पे सबस्ट्रेट है, स्टार्टिंग मटेरियल आप देख पा रहे हैं, ये आपका यहाँ पे जो उसका कन्फर्मर है, जो ओरिएंटेशन आप देख रहे हैं, कॉन्फ़िगरेशन जो आप देख रहे हैं, ये स्टैगर्ड है, इसकी एनर्जी कम है, इलेक्ट्रोफाइल और न्यूक्लियोफिलिक साइट जो है वो एक्टिव साइट वो दूर दूर है, तो उसकी एनर्जी कम होती है। तो इसको आपको एक्टिवेट करना पड़ेगा बाय सप्लाइंग the energy, इसलिए यहाँ पे प्लस ई लिखा हुआ है। आप एनर्जी देंगे तो ये आपका देख रहे हैं कि आपका जो इलेक्ट्रोफाइल और न्यूक्लियोफाइल है वो काफी क्लोज हो जाते हैं। क्लियर हुआ जी। अब क्लोज आने से क्या होगा, इनके बीच में रिएक्शन होगा और रिएक्शन जो ये कन्फर्मर चेंज हो रहा है जी, कंफ्यूज मत होइए, यहाँ पे ये कन्फर्मर चेंज होता है। क्लियर है आपको। एनर्जी देने के बाद ये लेस स्टेबल है, तो यहाँ पे फिर ये फर्दर एनर्जी, फर्दर यहाँ पे रिएक्ट करेगा, न्यूक्लियोफाइल जो है अपने इलेक्ट्रॉन डोनेट करेगा और ये आपका बन जाएगा सिक्स मेंबर रिंग। क्लियर है। और ये जो आप रिंग देख रहे हैं, यहाँ पे मैंने बताया था कि आपको कि यहाँ पे दोनों फैक्टर सपोर्ट करें, बट थर्मोडायनेमिक ज्यादा कर रहा है क्योंकि बनने वाला प्रोडक्ट जो है, आप यहाँ पे ये इक्विवेलेंट का साइन था सर, थोड़ा सा इधर हो गया है, आप ऐसे कर लीजिएगा, है ना, चलेगा। तो ये जो कन्फर्मर है ये अपने आप को चेयर फॉर्म में अरेंज करता है। तो चेयर फॉर्म में जब आपका बनने वाला सिक्स मेंबर रिंग रहेगा, आप पढ़ के आए हैं, है ना जी, बोर्ड फॉर्म, चेयर फॉर्म, तो आप जानते हैं चेयर फॉर्म या चेयर कॉन्फ़िगरेशन जो होता है it is found more stable than that of staggered, क्योंकि भैया यहाँ पे होता क्या है कि इसकी एनर्जी कम होती है, इस प्रोडक्ट की एनर्जी और स्टार्टिंग मटेरियल की एनर्जी काफ़ी कम होती है। तो जब प्रोडक्ट की एनर्जी काफ़ी कम होगी, एनर्जी डिफरेंस ज़्यादा होगा, तो थर्मोडायनेमिक फैक्टर ज़्यादा सपोर्ट करेगा जी आपका। यही रीज़न है कि सिक्स मेंबर रिंग के अंदर दोनों फैक्टर सपोर्ट करते हैं, लेकिन थर्मोडायनेमिक फैक्टर थोड़ा ज़्यादा इफेक्टिव हो जाता है, डोमिनेट ज़्यादा करता है, because the forming product और सिक्स मेंबर रिंग जो आपकी बनी है it consist of lesser potential energy, इसकी एनर्जी कम होती है, इसलिए थर्मोडायनेमिक फैक्टर इसको ज़्यादा सपोर्ट करता है। तो क्या क्लियर है, जितने भी रिंग बनती हैं थ्री फोर फाइव सिक्स सेवन, उनमें केवल फाइव और सिक्स को दोनों फैक्टर सपोर्ट करते हैं जी, सिक्स मेंबर के अंदर आते हैं। तो यहाँ पे ध्यान रखिएगा दोनों फैक्टरों में से थर्मोडायनेमिक फैक्टर थोड़ा ज़्यादा इफेक्टिव होता है, क्योंकि बनने वाला रिंग जो प्रोडक्ट है आपका सिक्स मेंबर रिंग, उसकी एनर्जी काफ़ी कम होती है। मोटी मोटी चीजें अगर रिवाइज करें, ring formation is the example of intramolecular reactions, clear है, ध्यान रखिएगा। और यहाँ पे दो फैक्टर डोमिनेट करेंगे, थर्मोडायनेमिक और kinetic. So it was the general information about the ring formation in any substrate और गिवन ऑर्गेनिक कंपाउंड। क्लियर हुआ होगा। फिर भी कोई डाउट रहता है, आप चिंता बिल्कुल नहीं करें, हम बने हैं आपके साथ, आप हमसे मैसेज करके पूछ सकते हैं, मेल आईडी भी आपको मिल जाएगा, है ना, दिया होता है डिटेल्स में, आप चैनल पे जाएंगे देखिएगा, आप हमको पूछ सकते हैं। सो थैंक्स फॉर वॉचिंग, मिलते हैं अगली वीडियो में। जय हिंद।